हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का study ग्राम एजुकेशनल platform पे। तो देखिए, ग्रुप छप्पन सत्तावन का एग्ज़ाम सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुका है। तो बहुत सारे कैंडिडेट देखो उससे पहले भी कंफ्यूज थे और एग्ज़ाम देने के बाद तो कंफ्यूजन और बढ़ गई है। तो टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं, अलग-अलग टाइप के वो मैसेजेस करते हैं, उनके कंसर्न अलग-अलग है एग्ज़ाम को लेके, क्योंकि एग्ज़ाम सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुका है, बहुत ही अच्छा लेवल का एग्ज़ाम आया हुआ था। तो ये बातें बिल्कुल लाजमी है कि उनकी कंफ्यूजन, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको ज़्यादा गुमराह कर रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं इस वीडियो में यही चीज़ें एड्रेस करने वाला हूँ, कट ऑफ भी डिस्कस करूंगा ताकि आप सभी को एक आइडिया हो जाए और इस जो डिलेमा से बच सकें आप, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले एग्जैक्ट चीज़ें बताता हूं मैं कि भाई कैसा एग्जाम आया था, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, तो मैं उनको बता देता हूं। देखो, जो एक्सपर्टीज चाहिए किसी कट ऑफ को बताने के लिए वो उनके पास नहीं है जो जिनके आप स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं। तो मैं कैंडिडेट्स को यही कहूंगा कि आप बार-बार वो स्क्रीनशॉट ना भेजें, ठीक है। देखो, जहां तक कट ऑफ की बात है ना, ग्रुप छप्पन और सत्तावन की कुछ चीजें हैं जो मैं डिस्कस कर देता हूं। ग्रुप छप्पन और ग्रुप सत्तावन, ठीक है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज में इंपैक्ट डालेंगी। ग्रुप छप्पन में भी इंपैक्ट डालेंगी, सत्तावन में भी इंपैक्ट डालेंगी। और ये चीज देखो, कुछ कैंडिडेट ऐसे जिनको ये है कि क्या ज्वाइनिंग हो सकती है, क्या रिजल्ट अनाउंस हो सकता है। देखो, हमने देखा है रूल्स है, कुछ वायरल हो रही है कोर्ट की जो डायरेक्शन है। देखो, ये सारी चीजें डिपेंड करती कमीशन पे। आपका रिजल्ट आ भी सकता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, और नहीं भी आ सकता। That is up to commission और इलेक्शन कमीशन अगर उसको परमिशन देता और उनकी जो भी, जो भी कोऑर्डिनेशन होता है उस पर डिपेंड करेगा। लेकिन आप इस डिलेमा में ना रहो। जो भी आगे की आपकी प्रोसेस है, अगर आपका कोई अदर एग्जाम है तो उसकी प्रिपरेशन करो। अगर जेबीटी, पीआरटी में, पीजीटी में है, असिस्टेंट प्रोफेसर में है, या कोई और सीजीएल का आपका एग्जाम है तो उस पर टारगेट करो। ये जो काम था ये आपने कर दिया, आपका एग्जाम दे दिया, अब आप इसको, इससे मेंटली फ्री हो जाओ, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले बताऊं ग्रुप छप्पन और ग्रुप सत्तावन, मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडिडेट थे वो किसमें थे? ग्रुप सत्तावन में थे, ठीक है ना। ग्रुप सत्तावन के अंदर जो एग्जाम था वो वेरी हार्ड, ठीक है ना। मैं ये नहीं कहूंगा कि हार्ड है, वो एक्चुअली में काफी टफ एग्जाम था। जबकि बहुत सारे ऐसी इस, इस टाइप की चीजें, अ, फैला रहे हैं कि भाई बहुत इजी एग्जाम था, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप एग्जाम सेंटर में होते हैं ना, उसकी कंडीशन अलग होती है, जब आप बाहर से उस चीज को देखते हैं उसकी आपकी कंडीशन अलग होती है। एग्जाम सेंटर में आप बहुत ही इजी क्वेश्चन भी गलत कराते हैं, तो इसमें आप इसको जज नहीं कर सकते ऐसे। जो एग्जाम में बैठा है, जिसने एग्जाम दिया है, हमने बहुत सारे कैंडिडेट से बात भी की है, इंटरेक्शन भी किया है, तो ये सारी चीजें हैं कि एग्जाम था वेरी हार्ड, ठीक है। तो सत्तावन ग्रुप का मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि देखो इनकी कट ऑफ लगेगी वो अलग-अलग लगेगी, हर पोस्ट की अलग-अलग कट ऑफ रहेगी। लेकिन मैं ये बता दूंगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं, ठीक है भाई। आपको कोई पर्टिकुलर पोस्ट मिलेगी या नहीं मिलेगी वो बहुत अलग सिनेरियो है, क्योंकि उसमें ये भी वेरी करता है कि भाई प्री की वजह से आप एलिजिबल थे या नहीं थे, ठीक है ना, वो अलग सिनेरियो। मैं ये बता दूंगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। जहां तक बात है ग्रुप छप्पन की, इसके अंदर कंपटीशन हाई था, ठीक है ना।
क्योंकि वही कैन, वही कैंडिडेट कंपटीशन था उनके अंदर जो ऑलरेडी टॉपर है, जो ऑलरेडी अच्छा स्कोर कर चुके हैं, उन्हीं में कंपटीशन था। और बहुत सारी पोस्टें ऐसी हैं जो नंबर ऑफ पोस्ट कम है, बहुत कम है, ठीक है ना। जैसे 10 पोस्ट हो गई, 25 पोस्ट हो गई, जो सेक्रेटरी काउंसिल है उसकी बहुत कम पोस्ट है, जो कमेटी वाला है काउंसिल की तो और भी ज़्यादा कम है। तो ये सारी चीज़ें हैं, 4 से 5 पोस्ट हैं I guess. तो इस टाइप की पोस्ट हैं जो बहुत कम है, इस चीज़ पे भी डिपेंड करता, आप एलिजिबल है या नहीं इस चीज़ पे भी डिपेंड करता। तो मैं सिर्फ अलग-अलग पोस्ट की नहीं जाऊंगा क्योंकि इनकी कट ऑफ तो हाई जाने वाली है, एटीज़ की सीरीज में जाएगी इनकी कट ऑफ तो। लेकिन मैं ये बता दूंगा कि आपका सिलेक्शन कहां पे होगा, आपका सिलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर आप ग्रुप डी में हैं, अगर कहीं अदर स्टेट में है तो हरियाणा में आना चाहते हैं तो उस सिनेरियो को डिस्कस कर दूंगा मैं। और एक इससे नेक्स्ट क्वेश्चन कैंडिडेट्स का ये आ सकता है कि भाई अगर वो ऑलरेडी जॉब पे हैं तो टेक्निकल रिजिग्नेशन क्या होता है, भाई बाद में वो ज्वाइन कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि उनको ये लग रहा है कि ये भर्ती सेफ है या नहीं। ये चीज़ भी एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस कर दूंगा मैं, ठीक है। तो देखो ग्रुप सत्तावन की अगर बात करूं मैं, किसी भी कैंडिडेट जिसने 65 से 70 ये क्वेश्चंस इस इतने जिसने अटेम्प्ट किए हैं ना, ये हाईएस्ट बता रहा हूं मैं, हाईएस्ट मतलब इससे लो ही जाने वाली है, तो ये वो मैं ये मान के चलो कि वो कैंडिडेट सेफ है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं भाई 65 से 70, ये मान के चलो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो इससे कम ही लेके चलो, 2 से 3 मार्क्स कम लेके चलो, तो ये सिनेरियो रहने वाला है। ये मैंने बता दिया आपको मैक्सिमम, भाई इससे ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं जाने वाली है कट ऑफ, ठीक है, ग्रुप सत्तावन की। तो इसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको क्लर्क मिले, आपको सब इंस्पेक्टर मिले, फॉरेस्टर की तो इसमें से विड्रा कर ली गई थी, मतलब विड्रा अभी तक नोटिस नहीं है, लेकिन अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं है, तो हम ये मान सकते हैं कि भाई या तो वो आगे होंगी या फिर वो विड्रा का नोटिस देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। और जहां तक बात करूं मैं ग्रुप छप्पन की, देखो ग्रुप छप्पन में अलग-अलग पोस्टें हैं, ठीक है। ग्रुप छप्पन का जो एग्जाम है वो ठीक है, थोड़ा सा इजी टू मॉडरेट इस टाइप का हम बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं बोल सकते भाई बिल्कुल ही इजी, क्योंकि जो कट ऑफ डिसाइड करता है ना वो एवरेज स्कोर डिसाइड करता है, कट ऑफ एवरेज स्कोर, ठीक है। अगर आपको ऐसे कैंडिडेट मिल रहे हैं जिन्होंने अटेम्प्ट किया है 85 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, ये क्वेश्चन की बात बता रहा हूं मैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कट ऑफ हाई जाने वाली है, ठीक है ना। ये, ये जो एक्सट्रीम है ना, एक्सट्रीम कभी भी कट ऑफ को डिसाइड नहीं करता, एवरेज स्कोर ही कट ऑफ को डिसाइड करता है। और एवरेज की खास बात यह है कि एवरेज जो एक्सट्रीम है उसको भी बैलेंस कर देता है, ठीक है ना। यानी किसी कैंडिडेट के 70 है, किसी के 90 है, तो मतलब एवरेज दोनों को बैलेंस कर देता है, ठीक है ना। इसका मतलब ये नहीं है कि आप दोनों एक्सट्रीम पे जाके देखेंगे तो एवरेज स्कोर ही मायने रखेगा, एवरेज स्कोर ही आपकी कट ऑफ डिसाइड करेगा। तो ये चीज है। ग्रुप छप्पन की अगर मैं बात करूं ना, तो इसमें एक चीज आप ये मान के चलो कि इसके अंदर अलग-अलग पोस्टें हैं, ठीक है ना, अलग-अलग पोस्टें हैं। तो अगर आपका आपने स्कोर किया है कि भाई 85, 75 के अराउंड, भाई 75 क्वेश्चंस आपके अटेम्प्ट हैं, ठीक है। तो ये मान के चलो कि भाई आपको भी कहीं ना कहीं जॉब, कोई भी जॉब मिल सकती है, ठीक है ना। बहुत सारी ऐसी पोस्टें हैं, पटवारी की पोस्ट है, ये सारी पोस्टें हैं। तो ये भी मैंने मैक्सिमम बताया भाई 75 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए हैं, लेकिन इससे भी कट ऑफ आपको डाउन में ही जा, दे, जाती हुई मिलेगी, क्योंकि अलग-अलग पोस्टों की अलग-अलग कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है ना। फिर वही सेम सिनेरियो काम करेगा कि भाई जिनके हायर मार्क्स हैं क्या वो उस पोस्ट के लिए एलिजिबल है या नहीं, तो ये सिनेरियो काम करने वाला है। तो जो थोड़ी थोड़ी पोस्टें हैं उनकी मैं सेपरेट से वीडियो डिस्कस करूंगा, क्योंकि बहुत सारे सिनेरियो इसमें काम करते हैं। लेकिन जितने भी कैंडिडेट हैं जो 70 टू 75 जिन्होंने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, अ, ग्रुप 56 के अंदर, तो ये मान के चलो कि वो सभी सेफ हैं, ठीक है ना। तो आप, आपको कोई ना कोई पोस्ट जरूर मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ थी, क्योंकि इसमें जो जितने भी कैंडिडेट थे ना, नंबर ऑफ कैंडिडेट, वो ये मान के चलो कि भाई नंबर ऑफ कैंडिडेट सिलेक्शन की बात है, उसी हिसाब से इतने ज़्यादा नहीं थे, ऑलमोस्ट एक से डेढ़ गुना बच्चे थे और उसमें से भी बहुत सारे बच्चे एब्सेंटीज थे। तो ये मान के चलो कि आपका अगर इतना भी थोड़ा सा भी डिसेंट स्कोर है ना, तो आपको जॉब जरूर मिल जाएगी। लेकिन ये नहीं है कि आपको भाई कोई पर्टिकुलर इंस्पेक्टर की पोस्ट मिलेगी, ऐसा नहीं होने वाला। लेकिन आपका ये है कि सिलेक्शन जरूर हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे, अ, 60 टू 75 ये मैंने मैक्सिमम बताया है, सेम चीज़ फिर रिपीट कर रहा हूँ। अगर किसी कैंडिडेट के इससे कम है तो उसको ये घबराने की जरूरत नहीं है कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा। जो हाईएस्ट थ्रेशोल्ड है जहां तक जा सकती है, सेम चीज इसमें भी हाईएस्ट थ्रेशोल्ड है, इनसे कम ही रहेगी, इनसे ज्यादा नहीं जाएगी, ठीक है ना। तो अगर आपका इस रेंज में या इससे कम की रेंज में है तो आपको बेफिक्र रहना है। कोई अदर ग्रुप आपका है तो उसकी एग्जाम की तैयारी करो भाई, अभी आने वाले जो 8 9 10 11 ग्रुप का एग्जाम है उसकी तैयारी करो। उसके अलावा हरियाणा पुलिस का एग्जाम उसकी तैयारी करो। और नई वैकेंसी हरियाणा पुलिस की आ चुकी हैं भाई, जो कैंडिडेट है जो जिनका डी में भी नहीं हुआ था और इसमें भी अच्छा स्कोर नहीं था, तो वो अगले आने वाले हरियाणा पुलिस की तैयारी करे। और उसमें एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखे, वो जो भी एडवर्टाइजमेंट में लिखा है, हालांकि वो मैं एक वीडियो में डिस्कस कर दूंगा कि भाई किस, किस ड्यूरेशन की, किस फाइनेंशियल ईयर का आपका ई डब्ल्यू एस का या फिर, अ, बी सी ए बी का सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। और जहाँ तक बात है भाई ज्वाइनिंग की, टाइम पीरियड में ज्वाइनिंग दे नहीं सकती या दे सकती है, उस पर इन डेप्थ में एक वीडियो मैं लेके आऊँगा। और एक वीडियो में ग्रुप 56 57 के एनालिसिस, भाई एग्जाम कैसा था, कहाँ से क्वेश्चन आए थे और कहाँ कहाँ पे गलतियां हुई कैंडिडेट्स की, क्योंकि कोई भी एग्जाम हो भाई, आप एग्जाम दे आए यहीं तक सीमित नहीं रह जाता। उस एग्जाम को लेके आपने दोबारा फिर बैठना होता है कि भाई आपकी मिस्टेक्स कहाँ पे हुई, गलतियां कहाँ पे की, ताकि वो गलतियां आप रिपीट ना करें। आपको ये चीज़ कहीं भी किसी भी platform पे नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ तक कोई पहुंचा ही नहीं है कि भाई आपने एग्जाम दे दिया और यहीं पे आपका रोल खत्म नहीं हो जाता। आपको उस एग्जाम को अच्छे से एनालिसिस करना होता है, अच्छे से लाइक कि भाई जो क्वेश्चन आया है क्या आपने ये पहले पढ़ा था? यानी अगर पढ़ा था तो मतलब आप गलत कराए तो रिवीजन की कमी है, अगर पढ़ा ही नहीं था तो मतलब कहीं ना कहीं आपके पास वो रिसोर्सेज नहीं है। तो ये सारी चीजें हैं। लेकिन इसमें एक चीज मायने रखने वाली है कि रिसोर्सेज ना होने की वजह से ऐसा ना हो कि आप बहुत सारी बुक्स ले आओ और अपने को इतना वाइड कर लो कि सिलेबस आपका कंप्लीट ही ना हो। तो बहुत सारी चीजें हैं, मैं सेपरेट वीडियो में डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में यही, इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट बचता है किसी भी टाइप का तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हरियाणा पुलिस के लिए लेके आऊंगा कि जो बचे हुए दिन है इसमें आप कैसे अपना सिलेक्शन के और करीब आ सकते हैं, ठीक है ना। और एक जेबीटी की सीरीज जल्दी स्टार्ट करने वाला हूं मैं, ठीक है। तो इस वीडियो में यही, ऐसे ही आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो this is all in this video, thanks for watching, thank you.